हलो गाईस आप लोग कैसे हैं देखिए मैं दीदास नर्सरी से जो है प्लांट कुछ मनगवाया हूँ उसको मैं अन्बॉक्सिंग कर रहा है जो है यह पहले मैंने थोड़ा खोल दिया है यह आप देखे रही जो है अब देखिए एक श्टिक भी लगा रख रहा है जिससे की पुंधा राम लावी इगा है तो देखिए इसमें इगा तीन पौद है आप देखिए देखिए थोड़ा सा उन्होंने गिफ्ट में जो है खाद भी दिया है प्लांट को लगाने के लिए जो है और ये साथ में फंगिसाइड दिया है उन्होंने जो है प्लांट पेच्वरकाव करने के लिए जो है और ये देखिए एक ये अम्रूत का है ताइवान पिंक ग्वाभा देखिए बहुत ही अच्छा प्लांट है बढ़िया फस्ट क्लास का जो है कितना बढ़िया है ये आप देख सकते हैं नीचे भी पन्नी से और रसी से ये देखिए आपका जो है ये आपका रेड़ वाटर एपिल है जो है बहुत ही इसका फ़ल अच्छा होता है ये भी देखिए थोड़ी पत्तियां बर्न हुई है लेकिन जो है फिर भी काफी ठीक कंडिशन में है जो है इसके कई ब्रांचे जहां बढ़ियां है पधा जो है देख सकते हैं और एक ये जो है आपका थाई सेविन गवाबा है ये भी बढ़िया प्लांट है अच्छा जो है देखे काफी बढ़ा ब्रांच वाला ग्राफ्टिट प्लांट है ये है बढ़िया फर्सक्लास का जो है अब देख सकते हैं यही बढ़ा हुआ है फर्सक्लास का जो है अब देखिए इतने प्लभे जो है बढ़िया से जो है फर्सक्लास का है आप देख सकते हैं जो है और नीचे भी एक फट्टी मैंने लगा रखा था जो है आप देखिए ये प्लभे बहुत अच्छे है अब इसम और तीन-चार दिन के लिए मैं इसे जो है अभी और पौधों के पास रख देंगा उसके बाद तम मैं इसका प्लांटेशन करूंगा जो है कोई भी पौधा अगर आप कहीं से लीजिए तो कम से कम 4-5 मिन तक अपने अन्य पौधों के साथ इसे रख दीजिए जिससे उसके सा किसका ताल में अच्छा हो जाए तो प्लांट ग्रोथ करने में काफी अच्छा रहता है थैंक यू गाइस आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा और अगर आप नए है चैनल पे तो सब्क्राइब करना ना भूलिएगा थैंक यू गाइस